नमस्कार दोस्टों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत दोस्टों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन अक्टूर दोजर बायश के आपके राशी फल के बारे में दोस्टों केशा रहें का आपके आज का दिन क्या कहते हैं गराफ शितारी जाने के पूरी आज के विस्तारशी शुरुवात करते हैं आज के बहुत यच्छे ग्याउनसे दोस्टों कभी मन को निराश नौह ने आये शमझाते हैं एक बहुत यच्छी काणी से दोस्टों सुबह होते ही एक बिखारी शेट जी के घर पर विक्षा मांगने के लिए पहुँच गया बिखारी ने दरवाजे खटकटाए शेट जी बाहर आए पर उनकी जेब में देने के लिए कुछ ना निकला वे कुछ दुखी होकर घर के अंदर गए और एक बरतन उठाकर बिखारी को दे दिया बिखारी के जाने के थोड़ी दिर बाद ही वहां सेट जी की पतनी आई और बरतन नों पाकर चिलाने लगी अरे क्या कर दिया आपने चांदी का बरतन बिखारी को दे दिया दोडो दोडो और उशे वापस लेकर आओ शेट जी दोड़ते हुए गए और बिखारी को रो रो कर कहा भाई मेरी पत्नी मुझे जानकारी दी है कि यह गिलाश चांदी कहा है कि रिप्या उशे संस्ते में मत बेश देजिए का वहीं पर खड़े शेट जी के एक मित्र ने उनसे पूछा कि मित्र जब आपको पता चल गया था कि यह गिलाश चांदी का है तो भी उशे गिलाश क्यों ले जाने दिया शेट जी ने मुश्कुराते हुए कहा कि मन को इस बात का अभ्यस्त बताने के कभी दूखी और कभी दिनाश नो हो मन को कभी दिनाश नो होने दें बड़ी शे बड़ी हाने में भी प्रशन रहें मन उदाश हो गया तो आपके कार्य करने की घिमी हो जाएगी इसलिए मन को हमेशा प्रशन रखने का प्रयाश करें जया दोसों तो दोसों आज का यह ग्य आज दिन शौमवार तीन अक्टूवर दोजार बाइश शुकुलपत की अश्टमी तिथी शाम के चार बचकर 38 मिट रहेगा उसको प्रांती नौमी तिथी प्रारम हो जाएगा पुर्वा शाड़ा नाम करनेशतर रात्री के प्रातर काल 12 बचकर 25 मिट रहेगा उसको प्रांत की बात करें अर्थात दिन के शुब शमय की यह में आपको भी शुब और महत्मुन कारें को भूल से भी ना करें तो यह शुमय रहेगा शुबा के शाड़ा बचकर 29 मिट तक और दोस्तों चैनल माई दिन धनुर राशिक प्रांत मकर राशी में शंजार कर जाएंगे दिन क अर्थात शुब शमय की यह शुमय रहेगा शुबा के 11 बचकर 29 मिट तक यह में आप शबी शुब कारियों को कर शकते हैं तो यह दोस्तों से के शार बात करते हैं जो गरहों के स्थिती है और चद्रमां का जो गोचर है आपकी राशियों पर क्या-क्या प्रभावली कराती है यह में आपका लबलाइब स्वास्त करियर और धन की सद्य के श्रेंगी आति किन-किन चित्रों को लिगरेश में आपको विशादों नहोंगा और कौन-कौन शुब कारी आपके लिए भाग इशाली होंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तारशी दोस्तों यह में अध्यात्मिक तथा धार्मिक कारियों में शुकत समय वतिद होगा घर में नेदिकी शबंदियों की आगमन शी मरजन और खुष्णमा वातारण भी बना रहेगा दोस्तों अगर अस्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं तो दोस्तों उस पर गंबिरताशी आवश से दिक सोच विजार करने में भी शमेनों लगाएं इसका नकार्तों परवा आपके शोवी पर पड़ सकता है तो दोस्तों इस बात का यश्मी आपको ध्यान रखना चाहिए साथी दोस्तों यश्मी अपनी विजनाएं और फिर गदियों की जनकारी किशी को भी ना दे यह आपको यश्मी के लिए बहुत थी बहतर शाविद होंगी इसको प्राव दूस्तों यश्मी दिन की शुरुआत से यह आपको शकर्तमुकता नजराएंगी कोट कचरी से समय कामों में आपको शबलता भी यश्मी प्राप्त होने वाली है नए प्रजेक्ट की शुरूआत हो यह अपके जो समय होंगे बहुत ही महत्पूल समय होंगे काम कर्पति आपका श्मी उप्रावी बढ़ने वाले इसको प्रांद दोस्तों यह आपके दिन चरह के लिए दोस्तों आपको बता दें अपने किसी महत्पूल मुद्दे पर असमंजस की तिती में किसी नईदी की व्यक्ति यापर विश्य सगे का शात शला मसावरा आवश्च करें ये आपके लिए बैतर होंगे आपको ये उचिति सलावी मिलने वाली है दोसों ये ग्रहज ततियां आपके लिए जी उनमें कुछ विश्य पर विर्टन भी ला रहे है परन्तु शमे का शुतिवयों करना आ नजर अंदाज ना करें कभी-कभी आपकी एगो और फिर गुष्षा आपके बनते कारियों में प्रिशानी भी उत्पन कर देता है तो दोस्तों यश्मी इन बातों का ध्यान रखें शंतान की शंगति वा फिर गतिद्यों पर यश्मी नजर रखना आपके लिए आवश्य होगा दोस्तों परिवार की तकलिप और यादियों से दूर होने की कोशिस जारी रहेगी तोसनों जो बातें आप खुद सूल जाने हैं यह बातों से पर यह ना आपके शमर्थ रहेंगे दोस्तों स्वेंग का विकास करने के लिए स्वभा में थोड़ा सा स्वार्थी पन भी आपको लाना जरूरी होगा पठन पाठन तता लेकन में भी आपका जो मन है बहुत ही अच्छा लगेगा मन मुताबित आपका शमीट में वहितित होने वाले हैं इसके स इसे दोस्तों आपको इस पूर्थी की प्राप्ति होगी तथा रूची पुनकारियों में भी कुछ में आप यह में अवश्वेतित करें इसे दोस्तों आपके अंदर जो है सकार्दमकता आएगी इसको प्रां दोस्तों यह में आपके दिन चर्या करी जो समय होगे आपको यह जो श्रमें हैं उनके लिए बहुती महत्मुर्ण होगा दोस्तों उनका अम्मिल करने की आप कोशिश करें और यह कोशिश आपके लिए भाग शाल होगे मित्र दौवारा मिल रही शाहता आपके लिए अत्यांद उप्यूग तो होने वाली है इसको प्राहण दोस्तों यह की आपके दमएं लिए डोंपको बता दे सकति कि कोई भी द्वारी कोई भी में अधर नमकिल होगे तो अपने नहीं होगीbek आपके लाप प्राप्ती के शाथ उत्सावा ठीर नहीं आपके Vert नहीं किNow दोस्तों। इश्रम में आपके अपने नई दीकी लोगी आपके लिए रुकावटे वब फिर आउरोद उत्पन करशकते हैं तो दोस्वों इश्रमी इन बातों पर आपको घौर करना चाहिए इन बातों को अपने ध्यान में रखना चाहिए किसी की भी चिकनी चुपडी बातों में येश में आप ना आएं काम काजव वो पिर पार्वरिक जुमेदारियों के बीच तालमेल बिठाना येश में आपके लिए चुनूती होगा तो दोस्तों इन सभी चीजों पर येश में आपको ध्यान देना अत्ती आउश होगा इसको प्राण दोसरे येश में आपके लिए यीश समय होगे दोस्तों आपको बतातें कि भावनों तोक शंतूलन ना बने रहने की विज़ेशे किसे भी बात पर ध्यान दे पाना आपके लिए थोड़ा शक कठिन भी होगा परिवार की लोगों के प्रती बढ़ता रोश आपके लिए नुक्षान दाएक होगा दोस्तों आपके अंदर बढ़ रही बदले की भावना आपका बढ़ा नुक्षान कर सकती है इसलिए दोस्तों दोस्तों को माप करके आगवे बढ़ना यश में आपको सिखना होगा इसको पराद दोस्तों यश में अगर आपकी केरेट को लेकर बात करें अर्थात आपके वायशाय की तो दोस्तों ये शमी कोई बड़ी डील या फिर ओर्डर मिलने की योग बन रहे है प्रदू राज की शिवारत लोगों के शाथ वैवार करतेश में शावधान रहे है किसी परकार की मान आने अथवा अशंका बन रहे है नोगरी में कोई भी मैदपूर कारभार आपको सुपा जा सकता है जो कि आपके लिए तरक्की दाइक रहेगा इसको परांद दोस्तों ये जो समय है आपके लिए फ्वैपार से समय नेदले कुछ हद तक गलत भी हो सकते हैं तो दोस्तों ये जो ये जो भी आपडियान रखें इनले नदरनदार ये बिल्कुला करें काम काज को लेकर की गई आपके जो यात्रह ये जो भी लावदायक रहने वाली है इसके साथ दोस्तों ये जो जो भी लोग है काम को आप ध्यान पूरुबख करें ये आपके लिए श्मे बहतर शाविद होंगे और इसको प्राहन दोस्तों ये श्मे आपके केरेट के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बता दे कि कारचेतर में आपको बहुत अच्छी शफलता भी श्मे मिलने वाली है कारचित में काम को आलश के वज़े से आप टालने की कोशित बिल्कुल ना करें बलकि शमय में ही उन्हें पूर्विड करने का प्रयाश करें दोस्तों अपने महत्मून पेपर अथो फाइलों कोईश में आदिर सुवेश्थित वापर कंप्लिट रखें यह अपना ध्यान दें क्योंकि दोस्तों यह जो शमय है उप्लोगदियों वाला शमय होगा योजना बत तरीके शेक कारिक करना आपके लिए लाविदाइक रहेगा और फिस में भी उच्छ अधिकारियों के शाथ उच्छे तालमिल बनाकर रखना आपके लिए बैतर होगा इस की दोस्तों यह समय विवाहिति जीवन में मदूरता बने रहेगी चोटि मोटी नकारतों को यह मैश्मी नजर अंदाज करना आपके लिए बैतर होगा आपके लव लाइफ के लिए बैतर होगा दोस्तों विप्रित लिंगी लोगों से मिलते जुलते शमी मर्यादों का भी ध्यान रखें यह आपके लिए और आपके घर परिवार के लिए बैतर होंगे इसको प्रांद दोस्तों यह जो समय है आपके लव लाइफ के लिए आपको बता दे कि पारिविर वातारुन तो शुखत बना रहेगा किसी पीरी मित्रशी मुलाकात पुराने यादों को भी प्रशान होगा इसको प्रांद दोस्तों समय होंगे आपके लव लाइफ के लिए आपको बता दे प्रेम पर्शंगों में पढ़कर अपना में शेविष में नश्चना करें दोस्तों यह आपकरिया क्रीयासि में लोव साथ आपकी हेल्थ की तो दोस्तों ये शमय अत्यदिक भागदोड अतों मेहनत का अशर आपके स्वास्त पर भी बढ़ सकता है जिसके विज़र से थकान और कंजूरी आपके उपर हावी रहेगी आपको बता दें ये जिनको भी डारिया या फिर अपर की तकलीब है वह अपन अधवा इलाज अवस करवाएं दूसरों ये उनके श्वास्त करीश में बहतर शाबित होंगे